हेलो फ्रेंड्स, Ncert सीरीज़ में आपका स्वागत है। तो आज हम chapter 5 जो सिक्स क्लास के Ncert उसके chapter 5 को करेंगे, जिसके अंदर kingdoms, kings and early जो रिपब्लिक है उनके बारे में इसमें बताया गया है। तो फ्रेंड्स, अब तक, अभी तक अगर हमने बात करें तो हमने जो फर्स्ट चैप्टर है, जो सोर्सेज, सोर्सेज के बारे में हमने रीड किया कि कहाँ पे क्या मिलता था। इसके बाद में हमने पैलियोलिथिक साइट्स को किया, उसके बाद में नियोली, मीजोलिथिक एंड नियोलिथिक साइट्स के बारे में किया। फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन का डेवलपमेंट कैसे हुआ, वहाँ पे जो सिविलाइजेशन का जो कल्च-, जो कल्चर का डेवलपमेंट हुआ था नियोलिथिक साइट्स के टाइम में, तो उसके बाद में जो सिविलाइजेशन बना, कल्चर से सिविलाइजेशन, और उसके बाद में हमने रीड किया कि वैदिक एज की की जो शुरुआत थी वो किस टाइप से हुई थी। इसके अलावा हमने मेगालिथ को रीड किया जो साउथ इंडिया में ड्यूरिंग द वैदिक एज ही जो साउथ इंडिया के अंदर चल रहा था। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमने ये रीड किया है। अगर हम आज की बात करें तो इस चैप्टर में हम बेसिकली हम रीड करेंगे कि जो लेटर वैदिक पीरियड में है वो जो किंग्स का रोल कैसे हुआ, जो किंग्स जो अभी तक एक जन, जो जन था उससे जो बना राजन, जन जो ट्राइब थी, ट्राइब से ट्राइब का एक हेड हुआ करता था जिसकी जो पोजीशन थी हेरिडेटरी नहीं थी, जो पब्लिक के द्वारा ही उसको चूज किया जाता था। तो राजन जो बना उसके बाद में जो बड़े-बड़े किंग्स और कैसे वो पोजीशन हेरिडिटरी होती गई, तो उसके बारे में हम इसके बारे में रीड करेंगे। इसके अलावा सोसाइटी के बारे में रीड करेंगे, किंग क्या-क्या ऐसे यजनाज को परफॉर्म किया करते थे। हमने जो वैदिक एज के अंदर भी देखा यजनाज को परफॉर्म किया जाता था। अगर जो ट्राइब्स के बीच में आप, आपस में जो जन के बीच में आपस में लड़ाई भी होती थी, अ, कोई वॉर होती थी, तो वहाँ से जो भी चीज़, जो भी जो वॉर का ब्यूटी जो हमको, जो वॉर का जो भी चीज़ हमको प्राप्त होता था तो उसको वो, अ, शेयर किया करते थे प्रिस्ट के बीच में, सोसाइटी के बीच में और कुछ राजा के बीच में, और कुछ जो शेयर था उसको रखा जाता था यजनाज के लिए। तो यहाँ भी यजनाज का वेरी इंपॉर्टेंट है, किंग्स के द्वारा यजनाज को परफॉर्म किया जाता था। स्पेशली हम बात करें तो जो अश्वमेध यज्ञ है जिसकी बात की गई है, जिसके अंदर जो टेरिटरी का एक्सपेंशन के रिलेटेड जो है कि एक जो घोड़े को, घोड़े को कुछ भी जो फ्लैग या उसके साथ में आर्मी उसको भेज दिया जाता था, जहाँ तक जो हॉर्स है वो एरिया को कवर करता था वो उस राजा के अंडर आ जाता था, तो उसको अश्वमेध यज्ञ बोलते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करेंगे कि कैसे जो ज-, जन से जनपद बना, जनपद के बाद में महाजनपद बना, फिर उसके बाद में जो लेटर फेज में जो 16 जो महाजनपद हैं जिनका डेवलपमेंट कैसे हुआ, जो बड़े kingdoms हैं उनका डेवलपमेंट कैसे हुआ, स्पेशली फिर उसके अंदर जो एक मगध जो सु-, सबसे सुपीरियर जो किंगडम बन के उभरा, तो उसके बारे में यहाँ पे रीड करेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स हमने देखा था कि वैदिक एज के अंदर जो टैक्सेशन की पावर नहीं थी, राजा के पास आर्मी भी नहीं थी खुद की ना, तो आर्मी का, क्योंकि आर्मी को मैनेज करने से रिलेटेड, अ, जो टैक्स कलेक्शन की पावर थी वो नहीं थी, तो नो टैक्सेशन नो आर्मी। अब इसके अंदर देखेंगे हम लेटर वैदिक पेज के, लेटर वैदिक जो पीरियड है इसके अंदर में आर्मी का भी डेवलपमेंट होता है। इसके अलावा जो राजा के पास जो टैक्सेशन की पावर है वो भी आ जाती है। इसके अलावा एग्रीकल्चर के अंदर यहाँ पे डेवलपमेंट होता है, स्पेशली जो पोट्री के अंदर अभी तक हमने रेड और ब्लैक वेरे जो रेड और ब्लैक कलर की देखी थी, यहाँ पे एक स्पेशल कलर का उभर के आता है, ग्रे कलर। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें जो कोप आयरन का यूज यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। आयरन का यूज जो बेसिकली इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम नहीं था, उसके बाद में आयरन का यूज आता है वैदिक एज में। यहाँ पे आयरन का यूज बेसिकली जो उसका जो यूज़ है उसका रे, जो रेट है वो कंटिन्यू इंक्रीज होगा। इसके अलावा सोसाइटी के अंदर चेंजेस इसके अंदर आएंगे। इसके स्पेशली अगर हम बात करें जो खुद सोसाइटी अभी तक हंटर एंड गैदरर्स से, हंटर एंड गैदरर्स के बाद में सोसाइटी के अंदर वैदिक एज के अंदर लिटिल बिट चेंज आया, बट अगर वो बात करें कि वो ऑक्यूपेशन बेस जो चेंज था उसके बाद में सोसाइटी कंटिन्यू यहाँ पे जो कम्प्लीटली रिजिड बन जाती है और वर्ना सिस्टम का इस्टेब्लिशमेंट में होता है। और जैसे ही वर्ना सिस्टम का इस्टेब्लिशमेंट में आएगा सोसाइटी के अंदर अगर कुछ लोगों को कंप्लीट जो फैसिलिटीज़ हैं या जो भी नहीं मिल पाएंगी, जो भी उनको बेनिफिट्स हैं, तो वहाँ पे क्वेश्चनिंग स्टार्ट होगी और क्वेश्चनिंग स्टार्ट होगी तो बुद्धिज्म एंड जैनिज्म का अलग डेवलपमेंट होगा। इसके अलावा जो हमने वेदास के बारे में रीड किया है, जो ऋग्वेदा है, तो ऋग्वेदा के बेसिकली जो डेवलप कर दिया गया जो हिम्स के बारे में, तो जो लास्ट में जो वेदास हैं, जो सोमवेदा, अथर्ववेदा एंड यजुर्वेदा जो हैं, उनका डेवलपमेंट भी इसी फेज के अंदर होगा। तो ये सब हम इस चैप्टर के बारे में रीड करेंगे। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट में ये बात है कि जो इनिशियली बताया गया है कि जो राजा था उसको जन के द्वारा, जो पीपल्स के द्वारा चूज किया जाता था थ्री थाउजेंड ईयर्स के आसपास। फिर क्या हुआ कि राजा मोर पावरफुल बन गया इस फेज में, जो लेटर वैदिक फेज है, यहाँ पे जो राजा है वो मोर पावरफुल है then the जो जन के द्वारा चूज किया जाता था इन द वैदिक फेज में। और इसके अलावा वो बहुत सारे रिचुअल्स को परफॉर्म करने लगा, जिसमें स्पेशल वेरी फेमस है अश्वमेध यज्ञ। अश्वमेध यज्ञ के अंदर बेसिकली हॉर्स का सेक्रीफाइस किया जाता था और रिचुअल के अंदर राजा एक कोई स्पेशल पोजीशन के ऊपर बैठा करता था और जो हॉर्स है उसके साथ में charioteers talk about the glory of the king, king की जो प्रशंसा है उसको ऐसे ही स्प्रेड किया जाता था। इसके अलावा जो राजा की जो फैमिली थी वो भी यज्ञ के अंदर स्पेशल कुछ रिचुअल्स को परफॉर्म किया करती थी। तो ये बताया गया है कि जो राजा है, राजा की जो पोजीशन है वो कैसे डेवलप हुई, राजा का वो जो कैसे मोर पावरफुल बना राजा, तो इन सब के बारे में यहाँ पे इस चैप्टर के अंदर बताया है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स बताया है कि जो अर्ली जन था, जनपद, जन से जनपद बना। फिर उसके बाद में अगर हम सोर्स ऑफ जनपद की बात करें कि जो जनपद जो स्मॉल स्मॉल किंग kingdoms का जो डेवलपमेंट हुआ, तो उसके बारे में जैसे जन, जन एक ट्राइब हुआ करती थी, जैसे हमने देखा भारत ट्राइब थी, यदु ट्राइब थी, ऐसी कुछ ट्राइब्स थी जो इंडिया के अंदर रहा करती थी। तो इसके बाद में हम फ्रेंड्स यहाँ पे देखते हैं कि ये जो ट्राइब्स थी, ये जो जन था, इनका जो एक पीपल्स के द्वारा एक चूज किया जाता था, जिसको वो राजा बोलते थे, राजन बोला करते थे। तो राजन जो है अब मोर पावरफुल हो गया है और इनका बन गया है अब जनपद। और ये जनपद जब अगर बड़ा हो जाएगा, जब इसका जो टेरिटोरियल एक्सपेंशन लार्ज हो जाएगा, तो ये बन जाएगा जन महाजनपद।
तो फ्रेंड्स हम बात करें यहाँ पे, अगर हम बात करें जनपद की, क्योंकि जो जो ट्राइब से जो जन जन से जो जनपद बना उसका जो अगर डेवलपमेंट की बात करें तो उसके कुछ हमको एविडेंस मिले हैं, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, जिसमें पुराना किला जो दिल्ली के अंदर है, हस्तिनापुर जो मेरठ के अंदर है, यहाँ पे हम कुरु महाजनपद के बारे में मिलता है, जो कुरु से कुरुक्षेत्र के बारे में बताता है, जो एक्चुअली में कौरव और पांडव जो हमारी माइथोलॉजी से रिलेटेड है, और अतराजिन खेरा जो ईटा के पास है, ऐसे कुछ ये आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है। इसके अलावा अगर हम बात करें उस टाइम में जो लोगों की जो सोसाइटल लाइफ थी उसके बारे में बात करें तो लोग हट के अंदर रहा करते थे और कैटल उनका मेन वेल्थ हुआ करता था, कैटल उनका मेन वेल्थ हुआ करता था। तो फ्रेंड्स हमने देखा कि hunter and gatherers, hunter and gatherers पहले माइग्रेट किया करते थे, फिर उसके बाद में धीरे धीरे डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल हुआ। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल की वजह से एक जगह उनका रहना स्टार्ट हुआ और रहने के बाद में उनके फिर हमने ब्यूरियल्स के बारे में देखा कि उनके ब्यूरियल्स की सिचुएशन कैसी थी। उसके बाद में हम ब्यूरियल्स के बारे में देखा कि घर के पास से बनाया करते थे, घर से दूर बनाया करते थे। फिर इसके बाद में फ्रेंड्स हमने देखा कि डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल होने की वजह से वहाँ उनका जो मूवमेंट था वो रुक गया, माइग्रेशन उनका जो स्टॉप हो गया और वो उन एक ही जगह पे रहने लगे। एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ। एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट होने के बाद में हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन में देखा कि कैसे citadel and lower part of the city है, जिसके बारे में देखा हमने। वेस्ट वेस्ट पार्ट में जो सिटाडल था, लोअर पार्ट में जो लेबरर्स या कॉमन पीपल जहाँ रहा करते थे उसके बारे में बताया गया है। फिर फ्रेंड्स हमने अब प्रेजेंटली हमने देखा है कि हट का डेवलपमेंट यहाँ पे हुआ, झोंपड़ी का जो डेवलपमेंट है वो यहाँ पे हुआ और कैटल को ही मेन वेल्थ माना गया है यहाँ पे। एग्रीकल्चर के अंदर अगर हम देखें राइस, वीट, बार्ले, पल्सेज हैं, शुगर केन है, सीसम है, सीसम है, मस्टर्ड है, इन सब का जो डेवलपमेंट हुआ। और पोट्री के अंदर स्पेशल यहाँ पे डेवलपमेंट आता है कि यहाँ पे ग्रे कलर की पोट्री का डेवलपमेंट आता है, तो बर्तनों में ग्रे कलर का जो अभी तक नहीं था, अभी तक जो था रेड एंड ब्लैक था, यहाँ पे पहली बार ग्रे के बारे में बताता है। और ग्रे के बारे में स्पेशली ये भी बताया जाता है कि यहाँ पे जो ग्रे है जो स्पेशल पीपल्स को सर्व की जाती थी स्पेशल टाइम में या स्पेशल कोई ऑक्यूपेशन के ओकेशन के टाइम में। तो फ्रेंड्स ये बताता है कि यहाँ पे पोट्री के अंदर चेंज आया है, यहाँ पे जो एग्रीकल्चर के अंदर चेंज आया है। एग्रीकल्चर के अंदर अगर हम चेंज मोर प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो आयरन के जो प्लग था, जो हल था, उसका यूज़ यहाँ पे स्टार्ट हो गया था। तो फ्रेंड्स हमने अभी तक देखा कि जन जन से कैसे जनपद बना और अब हम देख रहे हैं कि जन से कैसे महाजनपद बना। तो ये 2500 ईयर्स के आसपास हमने स्टार्ट हुआ था। तो फ्रेंड्स हमने देखा कि 2000 ईयर्स के आसपास यहाँ पे हंटर एंड गैदरर्स जो आदि मानव मिलेगा जो प्री हिस्ट्री है। फिर उसके बाद में हमने देखा पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक। फिर हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन का पीरियड देखा। फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन के पीरियड के डिक्लाइन के टाइम ही जो छोटे छोटे किंगडम्स जो स्टार्ट हुए थे वे वैदिक फेज में जन जन से फिर जनपद बना और फिर उसके बाद में जनपद से महाजनपद की जो डेवलपमेंट है वो स्टार्ट हुई। तो फ्रेंड्स यहाँ महाजनपद के आसपास ही हम देखना स्टार्ट करेंगे कि महाजनपद के इनिशियल फेज में या लेटर फेज में क्या होगा कि यहाँ पे फॉरेन अटैक्स स्टार्ट हो जाएंगे, जो आपस में जो ये जनपद हैं ये भी आपस में एक दूसरे पे लड़ाई करना स्टार्ट कर देंगे, वॉर्स स्टार्ट हो जाएंगे यहाँ पे।
तो फ्रेंड्स हम बात करें जन महाजनपद की तो सोलह हैं और उनके कैपिटल और सिटी के वेरी फेमस हैं। अगर सबसे पहले बात करें तो यहाँ पे फोर्टिफिकेशन का स्टार्ट हुआ। अब बात करें फोर्टिफिकेशन, क्योंकि जो किंग की जो पोजीशन थी वो कंटिन्यू यहाँ पे इंक्रीज हुई है। वैदिक फेज में हमने देखा कि जो किंग की पोजीशन थी, किंग टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकता था, आर्मी नहीं रख सकता था, यहाँ पे कंटिन्यू फोर्टिफिकेशन स्टार्ट हुआ है। अगर फोर्टिफिकेशन की बात करें कि राजा ने अपना जो किलाबंदी है या किला क्यों बनाना स्टार्ट कर दिया, तो उसकी बड़ी बड़ी दीवारें हुआ करती थी। इसके अलावा रिसोर्सेज, ब्रिक्स का जो डेवलपमेंट हुआ, वोल, स्टोन्स, इसके अलावा वो प्लानिंग डिटेल्स को भी शो करता है। राजा अपनी एक आर्मी भी रखा करता था, वो शो करता है कि किंगडम आर मोर पावरफुल। तो अगर बात करें उनको सैलरी भी दी जाती थी, और सैलरी किन में दी जाती थी, जो सिल्वर कॉइन्स के बारे में यहाँ पे उल्लेख मिलता है कि सिल्वर कॉइन वहाँ पे हुआ करता, क्योंकि रिसोर्सेज का डेवलपमेंट हुआ तो इस वजह से। अगर हम बात करें फोर्टिफिकेशन की, तो राजा ने जो फोर्टिफिकेशन था वो क्यों स्टार्ट किया, तो सबसे पहले अगर बात करें फ्रेंड्स, तो सबसे पहले ये बात है कि फॉरेन फॉरेन से अटैक, मतलब दूसरी जो ट्राइब है, दूसरा जो महाजनपद है, उसके द्वारा एक दूसरे पे अटैक स्टार्ट हो गया था। इसके अलावा जो किंग अपनी प्रेस्टीज के लिए भी, किंग कितना पावरफुल है, अपनी प्रेस्टीज को शो करने के लिए भी बड़े बड़े फोर्ट्स का डेवलपमेंट किया करता था। इसके अलावा जो कंट्रोलिंग ऑफ पीपल से के रिलेटेड भी ये अपना पावर को शो करने से रिलेटेड भी बड़े बड़े जो फोर्ट्स हैं फोर्टिफिकेशन को स्टार्ट किया। अगर हम बात करें फ्रेंड्स की किंग के पास जो सैलरी देने के लिए या अपनी जो इकोनॉमी को डेवलपमेंट करने के लिए जो जो रिसोर्सेज थे उनका कैसे डेवलपमेंट हुआ, तो सबसे पहले बात करें हम फ्रेंड्स कि रिसोर्सेज में जो इनकम है किंग की, तो रिवेन्यू उसने कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया था एग्रीकल्चर से। जो रिवेन्यू का जो कलेक्शन उसने स्टार्ट किया था एग्रीकल्चर से, तो वो उसका मेन सोर्स ऑफ इनकम बन के यहाँ पे उभरा है। तो यहाँ पे जो हम वैदिक फेज में जो हमने देखा कि वहाँ पे टैक्सेशन की कोई पावर नहीं थी, नो टैक्स। अगर हम देखें इस लेटर लेटर वैदिक फेज में, तो यहाँ पे टैक्सेशन भी है, आर्मी भी है, टैक्सेशन और आर्मी दोनों यहाँ पे हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स जो वहाँ पे अगर जो कि जो भी महाजनपद था, महाजनपद के अंदर जैसे भी ट्राइब्स रहा करती थी, जैसे कोई लेबरर्स है तो उनको काम करवाया जाता था, राजा को अपना उनको एक शेयर देना होता था। अगर लेबरर्स है तो उसको लेबर करनी होगी, एग्रीकल्चर से है तो उसको अपना शेयर देना होगा किंग को। तो these is kind of the जो टैक्स है, आप सर्विस के रूप में दो या प्राइस के रूप में दो या अपना मनी के रूप में दो, तो आपको टैक्स तो फिल करना होगा। तो फ्रेंड्स हम बात करें महाजनपद की, तो यहाँ पे एग्रीकल्चर का जो डेवलपमेंट है वो हो गया था, क्योंकि आयरन का जो प्लग है उसका यूज़ करना स्टार्ट कर दिए थे। इसके अलावा बात करें फॉरेस्ट को क्लियर करवा दिया गया, फॉरेस्ट को क्लियर करा दिया गया, मोर प्रोडक्शन का स्टार्ट हो गया। पैडी को जो पहले जो सीड्स के थ्रू स्कैटरिंग कर दिया जाता था, पैडी का जो ट्रांसप्लांटेशन स्टार्ट हुआ। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ का जो काम करने के लिए जब भी जो ट्राइब्स आपस में लड़ती थी, तो हमने पिछले चैप्टर में देखा कि दासा और दासियों, जो बाद में दास और दासी नाम से जो मेल है उसको तो दास और दासी जो फीमेल के रूप में जाने जाने लगी। तो इन लोगों को बेसिकली जो स्लेव्स हैं इनको काम कराया जाता था, इनको कोई रिचुअल में, हमने वैदिक फेज में देखा कि इनको कोई रिचुअल में पार्टिसिपेट नहीं करवाया जाता था, और जो कॉमन पीपल होता था उनसे इनकी डिफरेंट लैंग्वेज हुआ करती थी।
इसके अलावा जो लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबरर्स हैं उनको काम करवाने लगी। लेबरर्स जो को कामकार्स बोलते थे, बेसिकली ये क्वेश्चन अब पूछ लिया जाएगा कि कामकार्स किनको बोलते थे, तो लेबरर जो हुआ करते थे लेटर वैदिक फेज में उनको कामकार्स बोला करते थे। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें टैक्सेशन की, अभी हमने देखा कि एग्रीकल्चर का किस टाइप से जो एग्रीकल्चर का जो यूज किया वहाँ पे किंग ने, तो एग्रीकल्चर के बारे में यहाँ पे हमको पता लगता है कि एग्रीकल्चर का किस टाइप से यूज किया। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बेसिकली हम बात करें कि यहाँ पे एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ, इसके अलावा जो पैसा था, जो टैक्स था, उसका कैसे डेवलपमेंट हुआ उसके बारे में हम देखते हैं। तो महाजनपद जो राजा था, वो किंग था, उसका दो ही काम थे, एक तो फोर्ट बनाना, दूसरा अपनी आर्मी को मेंटेन करना। तो इसके लिए राजा को जो मनी की ज़रूरत थी तो ओकेजनल गिफ्ट लिया करता था। इसके अलावा राजा यहाँ पे जो टैक्सेज हैं उनको कलेक्ट किया करता था। ये, अगर आपको एग्रीकल्चर में कोई भी आपका डेवलपमेंट है तो वन बाई शेयर आपको राजा को देना होगा। फॉरेस्ट प्रोड्यूस भी है तो वो भी आपको राजा को देना होगा, फॉरेस्ट का प्रोड्यूस भी। क्राफ्टमैन पर्सन को लेबर के रूप में वो वर्क करना होता था। अगर कोई, एम, कोई कारपेंटर है तो उसको कारपेंटर का काम करना होगा, कोई अगर सफाई वाला है तो उसको सफाई का काम करना होगा। Need to work for the king once in a month, एक साल के अंदर एक महीना उसको राजा के लिए काम करना होगा। इसके अलावा वेवर और गोल्ड स्मिथ हैं, इनको जो सुनार हैं इनको भी काम करना होता था। इसके अलावा बात करें जो हंटर एंड गैदरर से जो पशुपालन ये सब किया करते थे, तो उनको भी राजा को अपना एनिमल या उसका प्रोड्यूस से रिलेटेड जो चीज़ है वो राजा को देना होता था, जो भी उसके बाय प्रोडक्ट्स हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ पे जो टैक्सेस कलेक्शन का जो किंग का जो सोर्स ऑफ इनकम है वो स्टार्ट होती है, और कैसे जो ज़रूरी भी है आर्मी को मेंटेन करने के लिए, फोर्ट का डेवलपमेंट करने के लिए। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि यहाँ पे फिर सोसाइटी के अंदर क्या हुआ कि जो प्रिस्ट क्लास के द्वारा यहाँ पे सोसाइटी के अंदर डिवीजन क्रिएट किया गया। प्रिस्ट क्लास के द्वारा क्या किया गया कि यहाँ पे जो सोसाइटी को ऑक्यूपेशन के बेसिस पे चार हिस्सों में बांट दिया गया, ब्राह्मण्स को, क्षत्रियाज को, वैश्याज को और शूद्राज को। अगर हम बात करें ब्राह्मण जो रिचुअल्स के अंदर पार्टिसिपेट किया करते थे, इसके अलावा इनको जो प्रजय गिफ्ट्स लेने के लिए इनको अलाउ था कि ये गिफ्ट्स ले सकते हैं क्षत्रिया से भी, वैश्या से भी और शूद्रा से भी। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे ये हुआ कि जो क्षत्रियाज हैं जिनका काम था रूलिंग क्लास का, वैश्या जिनका जो ट्रेडिंग है, एग्रीकल्चर है, इन सबसे रिलेटेड है, और शूद्राज जिनको बेसिकली एक अनटचेबल सेक्शंस के रूप में क्रिएट कर दिया गया। और इसकी वजह से जो सोसाइटी के अंदर जो रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा, और रेजिस्टेंस की वजह से यहाँ पे जो बुद्धिज्म और जैनिज्म जो क्वेश्चनिंग स्टार्ट होगी सोसाइटी के अंदर, और पीपल क्वेश्चन स्टार्ट करना शुरू करेंगे कि ऐसे बर्थ के ऊपर जो राइट है वो किस टाइप से है। और जैनिज्म और बुद्धिज्म का जो डेवलपमेंट है जो हम कल नेक्स्ट चैप्टर के अंदर रीड करेंगे, तो जैनिज्म और बुद्धिज्म का भी जो बर्थ है वो इसी की वजह से होगा। मोर कंजर्वेटिव जब सोसाइटी होगी, जब हार्ड लाइंस पे डिवाइड होगी, तो वहाँ पे इसी टाइप से जब नई जो सेक्ट है उसका डेवलपमेंट होता है। फ्रेंड्स हम बात करें जो वेदास की जो लेटर जो थ्री वेदा हैं जिनके बारे में यहाँ पे डेवलपमेंट हुआ, हमने देखा था कि ऋग्वेदा के बारे में बताया गया था हिम्स का डेवलपमेंट जो उनको, फिर सोमवेदा में उनके गाने से रिलेटेड आ जाएगा, फिर फॉरेस्ट से रिलेटेड आ जाएगा, फिर ये एस्ट्रोलॉजी, इन सब चीज़ों से रिलेटेड लेटर वेदास के अंदर बताया गया है। हर बुक के अंदर सेपरेट इंफॉर्मेशन दी गई है। इसके अलावा बात करें या गंगा और यमुना, हमने पिछले लास्ट चैप्टर के अंदर देखा था कि गंगा और यमुना का इतना वंश एक बार ही वहाँ पर जो वासुमित्रा नाम की जो सेंट थे उनके, उन्हें एक बार ही मेंशन था गंगा और यमुना के बारे में। यहाँ पे गंगा और यमुना के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है, एम्पल इन्फॉर्मेशन दी गई थी। इसके अलावा जो इन बुक्स को जो कंपाइल किया वो प्रिस्ट क्लास के द्वारा ही कंपाइल किया और उनको rule, rules of the society उन्होंने स्टार्ट किया कि सोसाइटी के अंदर एक रूल है, डिवीजन कर दिया गया सोसाइटी का on the basis of birth, और कुछ पीपल्स को अनटचेबल, अनटचेबल क्रिएट कर दिया गया। और ये अनटचेबल क्रिएट करने की वजह से ही लोगों ने क्वेश्चन स्टार्ट किया, सोसाइटी के अंदर एक रिएक्शन आया और रिएक्शन आने की वजह से जैनिज्म और बुद्धिज्म का बर्थ स्टार्ट यहाँ पे होता है। तो फ्रेंड्स हम बात करें इसमें स्पेशली दो Kingdom महाजनपद के बारे में बताया गया है, जैसे मगध के बारे में बताया गया है जो सबसे पावरफुल था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गंगा और सोन नदी का किनारा था, तो फर्टाइल लैंड थी, अजातशत्रु और बिंबिसार जैसे यहाँ पे जो बहुत ही जो सुपीरियर किंग्स ने रूल किया। इसके अलावा एक Kingdoms के बारे में स्पेशली फ्रेंड्स ये बताया गया है कि जो महाजनपद है उनमें एक राजा रूल किया करता था या अनेक राजा। तो हमने देखा कि वज्जी नाम का जो Kingdom था जो ट्राइबल्स का था, उसके अंदर एक रिपब्लिक टाइप का बहुत सारे रूलर्स थे और रूलर्स के द्वारा एक किंग को नॉमिनेट किया जाता था जो असेंबली के अंदर मिला करते थे। और बुद्ध भगवान जो बुद्ध और महावीर हैं वो भी इसी से, इस जो महाजनपद है इससे बिलोंग किया करते थे। इसके बारे में जो वज्जी Kingdom की जो हमको स्टोरी और दिगा निकाय के हम हमको जानने को मिलती है। तो फ्रेंड्स हम इनसे महाजनपद के बारे में लेटर फेज में जो, जो हायर बुक्स हैं उनके अंदर काफ़ी अच्छे से डिटेल में स्टडी करेंगे। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखो कि रिपब्लिक का जो डेवलपमेंट था वो वज्जी Kingdom में हो गया था। इसके अलावा मगधा के बारे में बताया गया कि वो सबसे पावरफुल, सबसे लास्ट में जो बच्चा है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप इन जितने भी जो महाजनपद हैं जिनमें मैक्सिमम जो गंगा और यमुना का जो फर्टाइल एरिया है वहाँ पे इनका डेवलपमेंट हुआ है। तो फ्रेंड्स आप इनके बारे में मैप के अंदर इनको मार्क करना और इनके बारे में आप एक एक के बारे में आप मार्क करोगे तो आपको पता लगेगा कि इनका लोकेशन कहाँ था। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें मैप की तो इसके अंदर काफ़ी अवंती के बारे में दिया गया है, कोसला के बारे में दिया गया है, इसके बारे में मगधा के बारे में दिया गया है, अंगा के बारे में यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे जो 16 महाजनपद के बारे में दिया गया है तो आप इस मैप को, इसके अलावा हमने जो एंशिएंट मेडिवल जो हमने पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक के जो मैप्स को जो स्टडी किया है उसके बारे में भी, मैप्स का स्टडी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स हिस्ट्री में, तो आप इन मैप्स को अच्छे से स्टडी करो। इसके अलावा आप रफली ड्रॉ करके भी इनके बारे में रीड करो। तो आप देखिए कि जब मगध जनपद आ जाएगा तो मगध जनपद कम्प्लीटली ऑल ओवर इंडिया में उसका डोमिनेशन होगा। तो सबसे पावरफुल जो महाजनपद था मगध, तो इसके बारे में भी इस चैप्टर के अंदर बताया गया है। तो friends this is all about this chapter. हम आने वाले चैप्टर्स के बारे में और रीड करेंगे और इस जो महाजनपद का जो चैप्टर है इसको मोर डिटेल वे में आपको जो हायर बुक्स हैं उनके अंदर करवाएंगे। तो friends thank you, thank you very much.